नमस्कार, ATN LIVE में आपका स्वागत है और मैं कैलाश कश्यप एक नई खबर के साथ आपके सामने मौजूद हूं। और आज जिस खबर पे हम चर्चा करने वाले हैं वो खबर कल बिहार विधानसभा में चर्चा का विषय बन गया। और आपको बता दें कि समय-समय पे जब तब भारतीय जनता पार्टी के चाहे वो विधायक हों, चाहे मंत्री हों, चाहे सांसद हों, वो कुछ ऐसा बयान दे देते हैं कि वो हमेशा कहीं ना कहीं चर्चा में आ जाते हैं। और कल इसी तरीके से आ, जो हर हरिभूषण ठाकुर हैं, जो बिचौल के विधायक हैं, और विधायक जी ने एक ऐसा एक ऐसी बात कह दी जो शायद उन्हें नहीं कहनी चाहिए थी। वो एक चुने हुए जनप्रतिनिधि हैं और आज के समय में जब देश का माहौल चुनाव के मूड में है तो उस समय तो ये ऐसी बातें नहीं कहनी चाहिए। आइए सबसे पहले हम आपको दिखाते हैं कि कल विधायक जी ने क्या कहा और उसके ऊपर किस तरह के लोगों की प्रतिक्रियाएं आ रही है।
समाज के लोग हैं उनको जो सुविधा मिलती है, जो उनको दर्जा मिलता है वो वापस ले लिया जाए, ऐसा एआईएमआईएम की तरफ से ये मांग की गई है विधायकों की तरफ से।
और उनको जनसंख्या के हिसाब से आप छोड़ रहे हैं, जनसंख्या के हिसाब से उनको भागीदारी दिया जाए।
हम्म। हम्म।
इस पर मेरा कहना है कि उन्नीस सौ सैंतालीस में देश का विभाजन हुआ धर्म के नाम पर, उनको दूसरा देश मिल गया, वो दूसरे देश में चले जाएं।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर यहाँ रह रहे हैं तो मैं सरकार से मांग करता हूँ कि उनके वोटिंग राइट को समाप्त कर दिया जाए और वो दूसरे स्तर के नागरिक बन के भारत में रह सकते हैं।
हम्म। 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 नहीं, वो ऐसा क्यों करें? आपको लगता है कि इसके पीछे कुछ एजेंडा है उनका हिडन?
बिल्कुल एजेंडा है, आईएसआई का एजेंडा है, इस्लामिक स्टेट बनाने का एजेंडा है। जहां रह जाएंगे, अफगानिस्तान में क्या कर रहे हैं, अफगानिस्तान को देखिए, प-, पाकिस्तान को देखिए, ये मानवता के दुश्मन है।
हम्म। लेकिन आप कहें कि हाँ वोटिंग राइट आप छीन लें उनका।
निश्चित वोटिंग राइट जरूर छीन लिया जाए।
ठीक।
अच्छा, आपको लगता है कि अब वो अल्पसंख्यक हैं? क्योंकि हम्म,
जी नहीं, वो अल्पसंख्यक है ही नहीं है। और अल्पसंख्यक शब्द भारत के संविधान के साथ भी मजाक है,
हम्म,
अच्छा,
क्योंकि उसके प्रस्तावना में लिखा हुआ है कि हम भारत के लोग, फिर अल्पसंख्यक कौन, बहुसंख्यक कौन?
हम्म। अच्छा, विधानसभा का सत्र भी चलेगा, फिर से वो राष्ट्रगीत का विद्रोह करेंगे, कहें कि राष्ट्रगीत ना गाया जाए।
इस पर, इस पर निश्चित रूप से जो नहीं गाएंगे, और ये विधानसभा के अध्यक्ष का निर्णय होता है, और विधानसभा के अध्यक्ष का निर्णय अगर कोई नहीं पालन करता है तो माननीय विधानसभा अध्यक्ष जी उनके सदस्यता को रद्द कर दें।
हम्म। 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 हम्म।
तो मांग करेंगे, आप मांग करेंगे।
नहीं, इस देश में रह के आप राष्ट्रगीत ना गाने को कैसे देख रहे हैं?
राष्ट्रीय गीत नहीं गाना आपको कितना बड़ा आपको लगता है?
बिल्कुल अपमान है। और राष्ट्रगीत में क्या है? जल की वंदना है, भूमि की वंदना है, वृक्ष की वंदना है, पुष्प की वंदना है। अगर ये नहीं करेंगे तो फिर पानी नहीं पिए।
वो कह रहे हैं राष्ट्रगान से नहीं, राष्ट्रगीत से सब प्रॉब्लम।
राष्ट्रगीत से उनको
उन लोगों का एजेंडा है, वो लोग अपने एजेंडा पर काम करते हैं।
वो कह रहे हैं कि आप अपना एजेंडा ला रहे हैं,
क्या एजेंडा है उनका?
कौन? तो
क्या एजेंडा
वो कह रहे हैं कि आप अपना।
हमारा देश है तो हम अपना एजेंडा नहीं चलावेंगे। ये देश हमारा है, उनको तो देश दे दिया गया।
उनका क्या?
तो आपने देखा कि अभी विधायक जी किस तरीके से वो अपनी बात को रख रहे थे। तो अब इन्हीं मुद्दों को लेकर के अब हमारे साथ इस चर्चा में भाग लेने के लिए सिवान के डॉक्टर बुद्धिजीवी डॉक्टर एहतेशाम साहब हैं हमारे साथ। हम इनसे बातचीत करेंगे कि डॉक्टर साहब, एक विधायक बिहार विधानसभा के भारतीय जनता पार्टी के विधायक हैं, उनका कहना है कि उन्नीस सौ सैंतालीस में देश का धर्म के आधार पर बंटवारा हुआ और उस समय मुसलमानों को पाकिस्तान दिया गया, बहुत सारे चले गए, कुछ नहीं गए, जो समस्या बन रहे हैं। तो इस समस्या से निजात पाने के लिए उन्होंने कहा कि भारत सरकार को चाहिए कि इनको वोट देने के अधिकार से वंचित कर दे, इनको दोयम दर्जे का नागरिक बना दे। तो अब सवाल यही है कि क्या वाकई आप लोग समस्या बन रहे हैं?
सबसे पहले सबसे पहले तो ये जो पॉलिटिकल जोकर हैं, अब इनको मनोरंजन करने के लिए अब यही सब चीज़ें, चूँकि अब दिक्कत क्या है कि अब टीआरपी का ज़माना है। पहले टूर ट्रेवल मंत्री हमारे गिरिराज बाबू थे, पाकिस्तान का मंत्रालय उनके पास था, तवज्जो उनको मिलना थोड़ा बंद हो गया तो वैकेंसी क्रिएट हो गया। तब ये हरिभूषण ठाकुर जी को समझ में आया कि वहाँ अच्छा वैकेंसी है पाकिस्तान मंत्रालय में, तो ये अपना दावेदारी ठोकने के लिए चले आए। ये उनके भाजपा की अंदरूनी लड़ाई है कि पाकिस्तान मंत्रालय कौन संभालेगा। दरअसल मुद्दा क्या है कि पाकिस्तान, कब्रिस्तान, मुसलमान, ये तीन चीज़ अगर हिंदुस्तान में नहीं रहे तो भाजपा का तो कुछ हो ही नहीं सकता।
बिना, आपका कहने का मतलब कि बिना मुसलमान, कब्रिस्तान, पाकिस्तान, इसके बिना भारतीय जनता पार्टी की कोई राजनीतिक महत्व नहीं है।
किसी भी भाजपा के बड़े नेता का भाषण उठा के देख लीजिए, पिछले दस साल पंद्रह साल से उनका नैरेटिव यही है। अमित शाह बोलते हैं कि अगर बिहार में भाजपा हारी तो पाकिस्तान में पटाखे फूटेंगे। योगी जी का भाषण सुन लीजिए, अब्बा जान, मोदी जी का भाषण सुन लीजिए, कब्रिस्तान में बिजली आती है, कब्रिस्तान और शमशान दोनों का विकास वो साथ साथ कर रहे थे तो कोरोना आ गया, जैसा मुंह से बोलिएगा वैसा ही निकलेगा। तो ये तमाम जो उनके बड़े लीडर्स हैं, इन्होंने खुद इस चीज़ को स्थापित किया है कि कब्रिस्तान, मुसलमान, पाकिस्तान, क्योंकि दरअसल इनके पास डेप्थ नहीं है। ये बड़ा ही अयोग्य टाइप के लोग हैं, इनएक्सपीरियंस्ड लोग हैं। अब बंदर को नारियल दे दीजिए तो बंदर बेचारा क्या करता है, उसको समझ ही में नहीं आता। ये तो बाहर से मूज के जैसा लग रहा है, मूज के जैसा लग रहा है।
ये है क्या? ये है क्या? जी जी।
अब आदमी को दीजिएगा तब ना समझ में आएगा कि इसको हटाएंगे, इसको तोड़ेंगे तो अंदर से पानी निकलेगा, पानी पिया जाएगा, स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, फल खाया जाएगा।
ये फल है, उसको खाया जाए।
अब बंदर लेके इधर कूदेगा, उधर कूदेगा, इधर पटकेगा, उधर पटकेगा।
जी।
वही हालत भाजपा की हो गई है। सत्ता मिल गई है, अब वो नारियल सत्ता है, अब भाजपा बंदर है, अभी लेके कूद रहा है। इसको देश का विकास के लिए जो इसने वादा किया, जो भी इस उस पर कोई बात नहीं कर, इसने कहा कि हम रोजगार देंगे।
उस पर उस पर कोई बात नहीं हो रही है, समस्या पे कोई बात नहीं हो रही है।
पूरा यूपी का चुनाव खत्म हो गया, हमारे प्रधानमंत्री ने एक लाइन भी नहीं बोला कि हमने 500 लोगों को, 5000 लोगों को, 25,000 लोगों को, 50,000 लोगों को, 1 लाख लोगों को, मित्रों भाइयों बहनों हमने रोजगार दिया है, हम आएंगे तो फिर रोजगार देंगे। ये लोग अपना विश्वास खो चुके हैं।
वो तो कह रहे हैं कि गोबर गोबर से भी अब आमदनी बढ़ाए, आप लखपति लखपति बन सकते हैं।
हाँ, तो अब, अब ये क्या है ना कि ये
एक तरफ पूरा विश्व कंप्यूटर युग में जा रहा है और हम अभी गोबर में ही हमारे दे, हमारा देश अटका हुआ।
अब देखिए क्या है ना कि इनके पास जो गोबर वैज्ञानिक मौजूद हैं, गोबर चाणक्य, गोबर वैज्ञानिक, सारा का सारा गोबर डिपार्टमेंट यहीं चला गया है उठ करके। तो गाय गोबर, इससे आगे ये सोच भी नहीं सकते हैं। हाँ, लेकिन ये जो हरिभूषण ठाकुर का जो बयान था, इस पर मैं प्रतिक्रिया नहीं देना चाहता था, इसलिए कि इन लोगों को अब सीरियस नहीं लेना चाहिए, चूँकि एमएलए बन गए हैं ये लोग जात पात की राजनीति में, ये लोग तो चपरासी के भी लायक नहीं हैं। अगर जात पात की राजनीति नहीं होती तो हमारे यहाँ जो दरवाजे पर, जो गेट पर लड़का रहता है ना, वो हरिभूषण ठाकुर जैसे लोगों से ज़्यादा पढ़ा लिखा लड़का है। लेकिन अब भारत का संविधान इजाज़त देता है और ये लोग जनता को बांट करके,
तो आखिर डॉक्टर साहब ये समझ में नहीं आ रहा है कि आखिर इस वक्त इस तरह की बातें कहने का क्या मतलब है?
हमने कहा ना कि वो भाजपा के अंदर की जो खींचतान है, अपनी तवज्जो, गिरिराज बाबू बूढ़े हो रहे हैं तो बिहार में तो वैकेंसी है गिरिराज बाबू की जगह पर, वो जगह खाली हुई है, तो बंदा दावेदारी ठोक रहा है, बंदे को समझ में आ रहा है कुछ बोलेंगे तो हमारा कुछ हो जाएगा।
वो जगह खाली हुई है।
अब लेकिन देखिए, सवाल जब इसने छोड़ा है तो गंभीरतापूर्वक इसका जवाब भी सुन लीजिए, और हरिभूषण ठाकुर के जो मानने वाले लोग हैं वो भी सुन लें, चूँकि कहीं ना कहीं ये बात ऊपर से कही जाती है, एमएलए एमपी के द्वारा कहवाई जाती है। ये बड़ा ही भाजपा का ये प्रोग्रा, प्रोग्राम हिस्सा रहा है, ये उनके कार्यक्रम का हिस्सा रहा है।
ऐसा ऐसा नहीं है कि आ, आ, ये जो ठाकुर हैं वो अपने मल, मन की बात कर रहे हैं, कहीं ना कहीं से ये बातें आई होंगी और, और वो वो उसके माध्यम बन गए।
हाँ वही कर, ये प्रोग्राम हिस्सा रहता है। हाँ, ये प्रोग्राम नहीं, नहीं, ये प्रोग्राम हिस्सा रहता है, प्लान रहता है, और ये ऊपर से बात नीचे तक आती है, फिर चट्टी चौराहे तक जाती है। तो मैं उन तमाम चट्टी चौराहे पर बैठे हरिभूषण ठाकुर के मानने वालों का दिव्य ज्ञान और दिव्य चक्षु खोलना चाहता हूँ कि बंधुओं, आप जिस बंटवारे की बात कर रहे हैं, इतिहास उठा करके पढ़िए। क्या भारत के मुसलमानों ने बंटवारे के लिए कहा था? सवाल नंबर एक। तो उत्तर मिलेगा कि सबसे पहले बंटवारे के बारे में बोलने वाले व्यक्ति का नाम सावरकर था, जिसने कि 1923 में सबसे पहले हिंदू महासभा का जो बैठक उसने किया, उसकी अध्यक्षता में जो हुई, तो उस बैठक में उन्होंने कहा कि हिंदू और मुसलमान दो राष्ट्र हैं, ये कभी एक साथ कंटेम्प्रेरी एक साथ चल नहीं सकते, रह नहीं सकते। तो बांटने का बात शुरुआत कहाँ हुआ? तो मुसलमान इसमें नहीं आता है बंटवारे में। दूसरी बात, फिर ये कहा गया हरिभूषण ठाकुर द्वारा आधा सच बोला गया कि मुसलमान के नाम पर देश बट गया, बन गया। सवाल मैं पूछता हूँ, हरिभूषण ठाकुर के अगर ज्ञान है या उनके एक्सपर्ट्स या उनके तमाम आईटी सेल वालों के पास अगर ज्ञान है तो वो मुझे बताएंगे क्या कि मुसलमानों ने पाकिस्तान के लिए कब आंदोलन किया था? उनके पास अगर ज्ञान है तो क्या वो बताएंगे कि पाकिस्तान का आंदोलन मुसलमानों ने कब, भारत के मुसलमानों ने कब किया था? नहीं बताएंगे। पाकिस्तान का जो निर्माण हुआ, पाकिस्तान किसने मांगा? पाकिस्तान को डिमांड करने वाली एक सियासी पार्टी थी, उस पार्टी का नाम मुस्लिम लीग था। और ये मुस्लिम लीग कौन सी पार्टी थी? ये हरि भा हरिभूषण ठाकुर जिस पार्टी से बिलोंग करते हैं, उस पार्टी की आत्मा जहाँ से बिलोंग करती है, यानी कि विश्व हिंदू महासभा और आरएसएस, मुस्लिम लीग और विश्व हिंदू महासभा, ये दोनों ही अंग्रेज़ों के बहुत ही वफादार लोग थे।
ये दोनों ही लोग, आप इतिहास उठा करके देखिए, 1942 में जब भारत छोड़ो आंदोलन किया जा रहा था, हमारे मुल्क का हर नौजवान।
डॉक्टर साहब, थोड़ा सा हम आपको रोकना चाहेंगे क्योंकि हमारे पास समय का थोड़ा सा अभाव है। तो डॉक्टर साहब, हम ये जानना चाहते हैं कि ये इस तरह का बयान जो आया एक विधायक का, और वो भी उस समय जब उत्तर प्रदेश का चुनाव समाप्ति की तरफ अब जा रहा है, कहीं ऐसा तो नहीं कि उत्तर प्रदेश भारतीय जनता पार्टी के हाथ से खिसक चुका है और उन्हें इस बात का अंदाजा लग चुका है और इसको लेकर के इस तरह के अनाप शनाप बयान आ रहा है?
देखिए, बिल्कुल ये तो उनका ज़मीन खिसकने का तो चारों तरफ से रिपोर्ट है और निश्चित रूप से पूरा प्रयास है पोलराइज करने का। लेकिन बात ये ज़रूरी है लोगों को जानना, ये दोनों गद्दार लोग थे, चाहे वो विश्व हिंदू महासभा के लोग रहे हों, चाहे वो आरएसएस के लोग रहे हों, चाहे वो मुस्लिम लीग के लोग रहे हों। 1942 के आंदोलन में जिस व्यक्ति ने भारत के लिए कुर्बानी नहीं दी, जिस व्यक्ति ने भारत के स्वतंत्रता सेनानियों के लिए मुखबिरी किया, उस व्यक्ति को आज तवज्जो दिया जा रहा है। तो ये कौन लोग थे? एक ने तो पाकिस्तान मांगा, कौन किसने मांगा? भारत के मुसलमान ने नहीं मांगा, मुस्लिम लीग ने मांगा। अगर आप भारत के मुसलमान की बात करते हैं तो खान अब्दुल गफ्फार खान कहाँ थे? कांग्रेस पार्टी में थे और पूरी मजबूती के आज़ादी की लड़ाई के अग्रणी पंक्ति के नेता थे।
आज़ादी की लड़ाई में थे,
और सबसे बड़ी बात कि आखिरी दम तक पार्टीशन के खिलाफ थे। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद किसके नेता थे? कांग्रेस के नेता थे, आखिरी दम तक पार्टीशन के खिलाफ थे। छपरा के सैयद महमूद, जो कि श्री कृष्ण बाबू की पहली कैबिनेट में मंत्री थे, कांग्रेस के नेता थे। तो मुस्लिम लीग में कुछ मुसलमानों का प्रतिनिधित्व था। क्योंकि विषय ये जो उठाया गया है, इसको मजाक में इसको नहीं ख़त्म करना चाहिए। विषय उठाया गया है तो इसका उत्तर भी सारगर्भित होना चाहिए कि मुसलमानों का एक तबका जो था ज़रूर मुस्लिम लीग को समर्थन करता था, लेकिन छपरा के मुसलमान किसके साथ थे? सैयद महमूद के साथ थे। बिहार के मुसलमान किसके साथ थे? मौलाना मजहरुल हक के साथ थे। यूपी के मुसलमान किसके साथ थे? मौलाना हसरत मोहानी के साथ थे।
देश का सबसे बड़ा मुसलमान नेता उस वक्त कौन था जो कि राष्ट्रवादी मुसलमान था? मौलाना अबुल कलाम आज़ाद थे। तो क्या सिर्फ मोहम्मद अली जिन्ना जो कि इनके दोस्त थे, जो कि विश्व हिंदू महासभा और मुस्लिम लीग, इन दोनों ने मिल करके बंगाल की सरकार बनाई थी, और श्यामा प्रसाद मुखर्जी जो कि भाजपा के दादा परदादा लगते हैं, जो कि पहली कैबिनेट में पंडित नेहरू ने समरसता कायम करने के लिए उनको मंत्री भी बनाया था, इस श्यामा प्रसाद मुखर्जी के बारे में आप जान लीजिए कि ये फजलुर रहमान के नायब थे, यानी कि बंगाल के मुख्यमंत्री मुस्लिम लीग के फजलुर रहमान थे और श्यामा प्रसाद मुखर्जी उसके उप मुख्यमंत्री थे, और इन दोनों लोगों ने पूरे बंगाल का राइट करवाया, हिंदू मुसलमान का राइट इन दोनों लोगों ने करवाया, और खुली छूट थी बंगाल में हिंदुओं को मुसलमान को मारने की या मुसलमान को हिंदुओं को मारने की। ये इतिहास के गद्दार लोग हैं और इन गद्दारों को आज हमारे देश में इस तरह से छूट मिली हुई है। ये बड़ा चिंता का विषय है। डेमोक्रेसी में अगर हमारे लोग इतिहास को भूल जाएंगे और सिर्फ जाति, धर्म और मज़हब के नाम पर अगर आगे आएंगे तो निश्चित रूप से इस तरह के लोग जो पनपने की कोशिश कर रहे हैं, मैंने कहा ना गिरिराज साहब की वैकेंसी ख़त्म, तो एक सोचा कि मैं गिरिराज बन जाऊं, तो ये एक ट्रेंड बनता जा रहा है कि जो कुछ बोलेगा उसको कुछ प्रमोशन दे दिया जाएगा। और ये ट्रेंड भाजपा का दिवालियापन है, चूँकि अब यूपी वो हार रहे हैं, तमाम चीज़ें कर लिए, अब जिस सूबे का मुख्यमंत्री कह रहा हो कि 80 और 20 की लड़ाई है, अब आप सोच सकते हैं कि उसके भेजा में गोबर ही भरा होगा, गोबर ही भरा होगा।
चलिए, आपने देखा कि इस गंभीर मुद्दे को लेकर के हम डॉक्टर एहतेशाम के पास बैठे हुए थे और बड़े बेबाकी के साथ उन्होंने इतिहास के उन पन्नों को सामने रखा और कहा कि ये कौन लोग हैं, पहले इसे समझने की ज़रूरत है कि जब देश के आज़ादी की लड़ाई लड़ी जा रही थी तो ये लोग कहाँ थे, कहाँ बैठे हुए थे, क्या चाहते थे। ये कभी भी देश के जो देश को आज़ादी कराने वाले जो हमारे जांबाज सिपाही थे उनके साथ नहीं रहे। उन्होंने साफ शब्दों में कहा कि ये देश के गद्दारों के साथ अंग्रेजों के हिमायती थे और इसको लेकर के उन्होंने और भी कई बातें कही हैं जिसको ले अब अब देखना है कि इस तरह के बयान जो ठाकुर जो हरिभूषण ठाकुर ने कही है, आने वाले समय में इसका क्या मायने निकलता है।